नमस्कार, मैं हूं बरकतुल्ला खत्री और आप देख रहे हैं Bodeli Live. गुजरात से मध्य प्रदेश की ओर जो मजदूर जा रहे हैं, उसमें एक बस के मजदूर जो अमरेली से निकल कर जा रहे थे, वो गुजरात और मध्यप्रदेश के पिटौल बॉर्डर पर पहुंचे। वहीं एक औरत ने, पातली बाई नाम की एक औरत थी, उसको एक प्रसव की पीड़ा होने लगी और उसी बस के अंदर जो आरोग्य कर्मचारी थे उन्होंने वहीं पर उसकी डिलीवरी कराई। बस के अंदर ही उसकी डिलीवरी हुई और एक बच्ची को जन्म दिया। ये बच्ची गुजरात और मध्यप्रदेश की बॉर्डर पर हुई, सीमा पर उसका जन्म हुआ। उसके फादर ने वहीं पर उसका डिसीजन ले लिया और बच्ची का नाम ही सीमा रख दिया। हाँ, आपने सही सुना, बच्ची का नाम उसके फादर ने, जो आदिवासी थे, मजदूर थे, अपने वतन जा रहे थे, वो उस बॉर्डर पर ही उसका जन्म हो गया, उसकी वजह से वो बच्ची का नाम उन्होंने सीमा रख दिया। रोजगार के लिए मध्य प्रदेश से गुजरात के अमरेली गए हुए जो श्रमजीवी थे आदिवासी, वो लॉकडाउन के दौरान अपने वतन परत जाने के लिए तरस रहे थे। उसी दौरान गुजरात मध्य प्रदेश की पिटौल बॉर्डर पर एक बस में एक आदिवासी महिला पातली बाई, उसने उसको प्रसव पीड़ा हुई और उसके उसको बस के अंदर ही एक नन्ही बच्ची को जन्म दिया। दोनों राज्यों की सरहद पर इस बच्ची ने जन्म दिया। उसकी वजह से उसके पिता ने खुशी के मारे उस बच्ची का नाम सीमा भी रख दिया और उसका ऐलान भी कर दिया। वहीं पर सरहद पर जन्म उसका जो जन्म हुआ, बर्थ हुआ, उसकी वजह से उसका नाम सीमा रखा गया। बच्ची के जन्म के साथ ही वो पिता का नाम वो जीवन भर के लिए ये जो है नाम भी अंकित हो गया और उसकी हिस्ट्री भी बन गई। ये वाकया सोमवार को 11 तारीख को पेश आया। सुबह में पौने ग्यारह बजे अमरेली से, गुजरात के अमरेली से एक बस जी जे जीरो चार Z zero five nine seven में कुछ श्रमजीवी मुसाफिर थे, वो अलीराजपुर जा रहे थे। तभी पिटौल बॉर्डर पर उस वक्त अलीराजपुर जिले के वड़ी गांव की पातली बाई, जिसकी उम्र 25 साल है, उसके पति दीपू के साथ आ रही थी उसी बस के अंदर। पतली बाई ने दो के दो पहले भी दो बच्चे थे और अभी वो गर्भवती थी और प्रसव पीड़ा उसकी बस के अंदर ही शुरू हो गई थी। उस दीपू की पति पत्नी को प्रसव पीड़ा हो रही वजह से दीपू ने ड्राइवर और कंडक्टर को इस चीज़ को आगाह किया कि इस तरीके का मामला है। वो लोग झड़प से जल्दी से बस को गुजरात मध्यप्रदेश की के सरहद जो इलाका है, सीमावर्ती इलाका, वहाँ पर पिटौल बॉर्डर है, वहीं पर वो बस ले गए। जहाँ पहुंचकर बस चालक ने इस महिला के प्रसव पीड़े प्रसव पीड़ा के लेकर के उसको उसका आखिरी वक्त चल रहा था। तभी ड्राइवर ने एएसपी विजय डावर को जानकारी दी। उन्होंने पिटोल बॉर्डर पर ही जो फर्ज निभा रहे थे पेटलावद के चोयल हॉस्पिटल के पैरामेडिकल स्टाफ को जानकारी दी और स्टाफ की मदद से पातलीबाई की जो प्रसूति वहीं पर हो गई और उनको, वो उनकी जो सीट है वो बस की, वो बस पर ही उनके सब, उनकी प्रसूति कराई गई और एक नन्ही बच्ची को जन्म दिया। इसके पहले ये जन्म दिया बच्ची को, उससे पहले सब पैसेंजरों को उस बस में से निकाला गया था और पतली बाई ने वो, वो सफल प्रसूति होने की वजह से जो पैरामेडिकल स्टाफ थे वो भी बहुत खुश थे। पुलिस का भी काम सराहा जा रहा है कि जब लॉकडाउन के अंदर श्रमजीवी लोग परेशान थे, तभी पुलिस के अंदर मानवता का जो चीज़ आया है सामने, वो भी सब मध्य प्रदेश और गुजरात के सभी लोग जो बॉर्डर के इलाके जिन्होंने जाना वो सराह रहे थे। बच्ची के पिता ने हाथ, वो बच्ची हाथ में दी गई, बच्ची के पिता को जब बच्ची हाथ में दी गई तो वो खुशी के मारे उछल पड़े और वहीं पर उन्होंने दो राज्य की सरहद पर, सीमा पर उस बच्ची का जन्म हुआ, उसकी वजह से उसका नाम सीमा रख दिया। उसके बाद उस बच्ची और माँ को पिटौल के प्राथमिक आरोग्य केंद्र में सारवार के लिए लिया गया था। दोनों की तबीयत अभी अच्छी है। अंतिम, अंतिम डॉक्टर अंतिम बड़ोले उनको प्राथमिक आरोग्य केंद्र में ही तीन दिन रखने को कहा। महिला को सफल प्रसूति कराने के लिए चोयल हॉस्पिटल पेटलावद के पैरामेडिकल स्टाफ संजय वसुनिया और गोपाल मुलेवा की भी भूमिका अच्छी रही। Thank you.
मध्यप्रदेश के विभिन्न जिलों के रहने वाले श्रमिकों को लेके गुजरात से जो बसें आ रही हैं, आज सुबह उसी क्रम में पौने ग्यारह बजे एक बस पिटौल बॉर्डर पर आई थी, जो अमरेली जिले गुजरात से आई थी। और जब पुलिस के अधिकारी एडिशनल एसपी श्री विजय डावरे के नेतृत्व में वहाँ उनके दस्तावेज वगैरह चेक कर रहे थे, तो उनको ये जानकारी मिली कि इस बस में एक महिला है जो प्रेग्नेंट है और जिसकी डिलीवरी का समय एकदम नज़दीक आ गया है। वहाँ पर मेडिकल टीम भी उस समय मौजूद थी, तो एडिशनल एसपी साहब ने मेडिकल टीम की मदद से उसकी उसी समय डिलीवरी कराई और तत्काल डिलीवरी के बाद उस महिला को जो पिटौल में प्राथमिक हेल्थ सेंटर है उसमें भर्ती कराया है, जहाँ पे दोनों जच्चा और बच्चा दोनों स्वस्थ।
જો આપે Bodeli live YouTube channel subscribe ન કરી હોય તો સબસ્ક્રાઈબ કરી બેલ આઇકન દબાવો.